तुम्हारे बेटे को तुम्हारे बहुत यार आती है ओ, सच में? क्या उसने ऐसे कहा? नहीं पर अपने रॉकेट से खेल रहा है तो उसे याद तो आती ही होगी जब मैं वहाँ था तब भी वो उससे खेलता था पहस मत करो तो स्पेस में कैसा लग रहा है? काफी मज़्यदार होगा ना? हाँ, सब ठीक है, कभी खुशी, कभी गम ओ, कमान, बताओ ना कैसा लग रहा है ओके, हाँ, मैं यहाँ एक्सिसाइज कर रहा हूँ सच में, तो क्या अब तुम जॉन सिना जैसा बनना चाहते हो? अरे, नहीं, ऐसा नहीं है तो बात यह है कि एन्वायमेंट में हमारे मसल्स को लगता है कि उन्हें अब इन एक्स्प्राट इशूस की जरुवत नहीं है और वो श्रिंक होने लगते हैं तो अब मसल्स भी बोलने लगे हैं प्लाइनेट्स भी बोलते होंगे अच्छा मजा के तो मेरे कहने का मतलब था कि मेरे एक्सिसाइज करना जरूरी है वरना जब मैं घर वापस आउँगा तो एक बिच के वे टमार्टर की तरह दिखूँगा और तुमारी हड़ियों का क्या? उसके साथ भी यही इशू है अगर मैं स्पेस में वकाउट नहीं करूँगा तो हर मैने मेरी बोन डेंसिटी लगभग एक पसंट कम होती चरी जाएगी तो हाँ, ऐसा हो सकता है कि घर लोटने पर मेरी हड़िया टूट जाए वाउ, खेर, तुम अपने बोड़ी का खयाल रुखो तुम्हें पता है ना मैं तुम्हें कितना मिस करती हूँ तुम समझ रहे हो ना? हाँ, नहीं, मैं भी तुम्हें गले लगाना चाहता हूँ क्या, हूस्टन तुम हमारी बाते सुन रहे हो सहर उसे पता चल गया कि हम उसकी बाते सुन रहे हो तुम चिंता क्यों कर रहे हो? मेरा नाम हिूस्टन धोड़ी ना है